हेलो स्टूडेंट्स, मैं मिथिलेश माही, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel MAHI technical classes. आज का जो वीडियो लेक्चर होगा वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों प्रकार का नॉलेज मिलेगा। तो वो चाहे POLYTECHNIC का स्टूडेंट हो या engineering का हो, चाहे वो किसी भी ब्रांच से रिलेटेड हो, उन्हें कभी न कभी सर्वे और Leveling की ज़रूरत पड़ ही जाता है। अगर आप एक इंजीनियर हैं तो आपको सर्वे का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो आज का वीडियो लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। स्टूडेंट्स पूरा वीडियो देखिए, आपको प्रैक्टिकली और थ्योरेटिकल दोनों प्रकार के नॉलेज देंगे। तो इस लेक्चर को लेके आ रहे हैं हमारे माही टेक्निकल कोचिंग के सबसे वरिष्ठ और अनुभवी टीचर पटेल जी। वो आपको बताएंगे सर्वे क्या होता है और किस तरह से Leveling किया जाता है। तो बच्चों आप पूरा वीडियो देखें। Thank you.
Hello student, मैं ब्रजेश कुमार पटेल, आप देख रहे हैं UTV channel Mahi technical classes. आज की चैप्टर है Leveling, जो कि आप लोग को बताने जा रहा हूँ। सर्वे का मतलब है किसी चीज़ को धरती पर लाना है, सरजमीन पर। जैसे गांव में मतलब देखे होंगे ज़मीन का सर्वे करने के लिए, तो उसमें तीन गो मतलब चैप्टर जरूरत पड़ता है। कंपास सर्वे, की कहते हैं प्लेन टेबल और चेन सर्वे, ये तीनों का जरूरत पड़ता है, समझे ना। और POLYTECHNIC में भी चारों चैप्टर है। पहला है चेन सर्वे, दूसरा है Leveling, तीसरा है कंपास, चौथा है प्लेन टेबल। ठीक है, तो <clears throat> चेन सर्वे, कंपास सर्वे और प्लेन टेबल तीनों जो है वो प्लेन टेबल में जरूरत पड़ता है, तो बाद में बतावेंगे। पहला है चेन सर्वे। चेन सर्वे जैसे कि मान लीजिए किसी चीज़ का क्षेत्रफल हमको निकालना है, मान लो ये प्लॉट है, तो इसका कैसे क्षेत्रफल निकालेंगे। ये मान लीजिए x है, ये x1 है और ये y है, ये y1 है, तो कैसे निकालेंगे क्षेत्रफल?
चैनिंग के थ्रू।
नहीं, हम चेन से हम नाप लिए चारों भुजा को, ठीक है, ताकि वर्ग में रहता या मतलब कि जे आयत में रहता तो आसानी था, लेकिन ये मतलब कोई भुजा बराबर नहीं है, तो कैसे क्षेत्रफल निकालेंगे इसका?
चैनिंग के आसानी से निकाल लेते हैं।
अगर कड़ी से हम नाप लिए कि मान लीजिए x कड़ी हो गया, ये भी कड़ी हो गया, तो कैसे क्षेत्रफल निकालेंगे?
भूल रहे।
भूल रहे हैं। तो पहले इसको क्या करेंगे कि दोनों का एवरेज निकालेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए इसका मतलब एल हो गया, एल का मतलब एवरेज हो गया, ठीक है। ये हो गया x plus x1 by 2, मान लो x आ गया, ठीक है।
2
उसके बाद b का निकालेंगे, b का एवरेज
y plus y 1
ये हो गया y plus y1 बटा 2 बराबर मान लीजिए y निकला। अब एरिया बराबर क्या होता है, एरिया is equal to होता है L into B, ठीक है।
B, वही तो हम भी।
तो ये हो गया x into B, ये हो गया वर्ग करी का करी में हम नाप रहे हैं,
Y. यस।
बस चेन सर्वे में यही है,
तो सर वो लंबाई और का अलग अथी निकाले एवरेज, और
दोनों का एवरेज निकाल लिए,
उसके बाद फिर दोनों का
लंबाई का अलग एवरेज और चौड़ाई का अलग एवरेज, एवरेज निकाल के दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए जी।
हाँ, चौड़ाई का अलग निकाले एवरेज, मल्टी एरिया निकल गया, ये वर्ग करी हो गया है।
जो ही कड़ी से मापे थे।
हाँ, और 720 स्क्वायर फीट में एक कट्ठा होता है ना, इसमें होता है 1620 वर्ग करी बराबर एक कट्ठा,
1620 वर्ग।
1620 वर्ग करी।
कड़ी को थोड़ा बताइए सर, कड़ी।
करी सिक्कर देखे, अमीन को देखे नापे हुए,
नहीं आज तक तो नहीं देखे।
अमीन को नहीं देखे, POLYTECHNIC में होगा।
हाँ, पढ़ने का तो हुआ। चैन देखे हैं, चैन टाइप में रहता है।
वो चेने चेने हुआ तो चेने सर्वे में पढ़ा रहे हैं, हम हिंदी में बता रहे हैं करी।
अच्छा, चैन इंग्लिश में जानते हैं।
हाँ, और एक एक चेन जो होता है यानी एक करी जो होता है 8 इंची होता है लंबाई उसका।
8 इंच बराबर।
अगर मान लो 720 स्क्वायर फीट अगर हुआ, इसको हम करी में बदलेंगे, करी में बदलेंगे तो स्क्वायर फीट में ही 144 गुना हो जाएगा ना, इंच में आ गया। और इसको मान लीजिए 64 से भाग दे देंगे, वर्ग करी में आ जाएगा
तो 720 क्या है सर?
720 स्क्वायर फीट
जो मेजर किए थे हम लोग।
वो मेजर जो किया है।
मेजर जो किए हैं।
144 क्या है?
144 12 फीट का मतलब 12 इंच का 1 फीट होता है ना, तो बराबर 44 से स्क्वायर फीट कर रहे हैं।
हम 12 इंच का एक और स्क्वायर कर रहे हैं।
और उसी तरह से मतलब कि चाहे 8 इंची होता है स्केल अथी का करी का, 8 8 64, ये बरकरी में निकल गया, बरकरी।
ओ ये क्या निकला? वर्ग करी निकला, एक करी का ना।
हाँ हाँ, वही आ जाएगा कि कहते 1620, देख लीजिए उसको कैलकुलेशन करके
और उसी तरह से अगर और ज़्यादा करी निकलना हो तो 1620 को गुना कर देंगे ना।
गुना कर देंगे, हो गया। सबको नाप लेंगे, फीट में नापेंगे तो स्क्वायर फीट निकलेगा, करी में नापेंगे तो स्क्वायर करी निकलेगा। अब है Leveling, ये तीनों को मतलब ये तीनों जो है ना वो साइडे पर समझिएगा इस दोनों को का, इसी दोनों से जैसे इसमें क्या होता है, किसी खेत के <coughs> कोना पर प्लेन टेबल को लगा देंगे, लेवल रहता है उसमें लेवल करके कोना हम निकालेंगे और उसी से कंपास रख के, जैसे हम धागा ताने हैं, मान लीजिए ऐसे प्लॉट गया है, धागा तान दिए, उसी धागा में कंपास जानते हैं क्या क्या होता है,
एलिवेशन एलिवेशन। एंगल मेजर करता है कितना डिग्री पे हमारा जा रहा है।
वो चांद जो होता है, तो चांद जो हम लोग पढ़ते हैं आधा वाला, और वो रहता है पूरा गोल गोलाकार रहता है, तो उस चांद से हम मिलाते हैं कि क्या डिग्री पर जा रहा है, उस अनुसार से हम टेबल पर जो पेपर लगाए हुए हैं उसी पर हम खींचते जाएंगे।
हम्म। हम्म। 360 डिग्री का। लाइन ऑफ साइट उससे पता चलता है।
एक जगह लगाने के बाद जितना ही प्लॉट है सबका हम उसमें खींच सकते हैं कंपास से ही।
हम्म।
Leveling हो गया, मेन है हम Leveling हमको पढ़ाना है। Leveling में सबसे पहले आता है TBM आता है, सुने नाम इसका?
Full form
नाम सुने इसका? पहले फुल फॉर्म तो बाद में बता देंगे, नाम सुने नहीं।
TVM।
टोटल बेंचमार्क
अच्छा हाँ, फुल सुना है बेंचमार्क।
सुने ना, टोटल बेंचमार्क है।
हम्म।
तो ये है दो तरह का होता है, एक
सर फुल फॉर्म भी लिख दीजिएगा, फुल फॉर्म भी लिख दीजिए।
फुल फॉर्म जो लिखेंगे ना वो टोटल का, वो जो टेबल जो बनावेंगे ना रीडिंग के लिए, वो टोटल का लिखेंगे, अभी खाली समझा रहे हैं, समझे ना। ये होगा एक GT हो गया है, समझे ना, एक होता है परमानेंट।
Permanent benchmark.
हाँ, तो दो तरह का होता है। GT जो हो गया है वो सरकारी हो गया है। अब हमको कहीं टाल में मान लीजिए Leveling कर रहे हैं, वहाँ GT कहाँ से खोजेंगे?
टाल मतलब खेत, बहुत बगीचा।
खेत में। हाँ,
जीटी का फुल फॉर्म सर? जीटी का फुल फॉर्म?
GT हो गया, गवर्नमेंट अथी हो गया, तो सरकारी कहते हैं। तो कहाँ खोजेंगे हम? जैसे यहाँ मान लीजिए POLYTECHNIC में होगा,
हम्म।
समझे ना, पूर्णिया में हम लोग थे तो पूर्णिया में भी था। तो मान लीजिए खेत अगर चल जाएंगे मान लीजिए जंगल में, तो कहाँ खोजेंगे हम? उसके लिए हम परमानेंट बनाते हैं, समझे ना। परमानेंट का मतलब हुआ कि जैसे कि हम मान लीजिए रोड का हम Leveling करेंगे, यहाँ देख लेंगे कि कोई अस्थाई ज़मीन है या टूटने वाला नहीं है, उसको हम बना लेंगे परमानेंट।
हम्म। उसके आधार पे हम लोग
और जहाँ हम बनावेंगे वहाँ पर क्या करेंगे, पेंट से जो है हम उसको बना देंगे। फिर भविष्य में अगर मान लीजिए एक महीना या साल भर के बाद फिर उसी रोड को करना है तो वहीं से लेना है।
तो उसी को हम लोग रेफरेंस पे से पॉइंट
हाँ, तो उसी को परमानेंट कहा जाता है।
समझ गया ना, तो वही बेंचमार्क हुआ।
क्या सर वो कभी कभी टूटता भी है क्या, वो जो परमानेंट बनाया गया किसी कारण?
हाँ, अब जैसे हम रोडे पर कहीं हम ले लेंगे, बेंचमार्क बना लेंगे रोडे पर, और रोड क्या हुआ कि आज मतलब वही है, कल के दिन में मान लीजिए ऊंचा हो गया है, उसको तोड़ के बनाएगा तो मेरा खत्म हो गया।
हम्म
तो कोई ऐसा स्थायी लेंगे जैसे घर का कुर्सी हो गया है, जैसे हम लोग मान लीजिए अपने घर का Leveling किए हैं, बनाने वक्त पहले हम Leveling किए कि बरारी वाला जो रोड है उससे कितना मेरा ऊंचा है या गहरा है, उसी के अनुसार से हम कुर्सी बने। तो जो कलभट बना हुआ स्कूल के पास ना है, जहाँ मोड़ते हैं ये रोड में,
हम्म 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 तब
स्कूल के बाद जो मोड़ते हैं कोना पर कलभट नहीं, पुल बना हुआ है वो, वहीं उसको उसी को हम बनाए हुए हैं।
जी जी। मतलब Leveling में जो जो किया जाता है तो उस एरिया के ऊंचा वाला ऊंचाई ले लिया जाता है।
ऊंचा वाला जो अस्थाई जो टूटने में भविष्य में नहीं है।
रेफरेंस लेने के लिए मतलब।
जी।
अब जैसे यहीं पर मान लीजिए यहीं पर हमको कहीं बनाना है तो किसी का कुर्सी देख लेंगे, कुर्सी तो फिक्स रहेगा, वो टूटेगा नहीं, तो उसी को परमानेंट कहा जाता है। ठीक है, अब टेबल बनाते हैं, उसके बाद फुल फॉर्म लिखेंगे सबका। अब है CH है, ठीक है, ये हो गया चैनल।
चैनल।
चैनल का मतलब हुआ कि हम कितना पर ले रहे हैं, 100 मीटर पर ले रहे हैं या 30 मीटर पर ले रहे हैं या 25 मीटर पर ले रहे हैं, उसी को लिखना है इधर, समझे ना। तो पहले तो जीरो लिखाएगा, का जीरो पर लेंगे, उसके बाद लिखाएगा मान लीजिए 25 पर ले रहे हैं या 30 पर ले रहे हैं या 50 पर ले रहे हैं।
Zero.
मान लीजिए 25 पर चल रहे हैं, ठीक है, 25 पर चल रहे हैं, ये चैनल हो गया। अब BS हो गया, तो BS का मतलब हुआ, समझे, back side, back side reading हो गया।
Back side. Immediate side. IS मतलब intermediate side.
IS माने होगा intermediate, FS हो गया है, Four side हो गया।
FS fore side.
उसके बाद HI हो गया,
Height of instrument.
Height
Of instrument.
Of Instrument हो गया।
Instrument.
अच्छा, RL हो गया,
Reduced level.
Reduced level हो गया। अब है कि रीडिंग जो लेंगे हम कहाँ कैसे लिखेंगे, उसको मिटा दें।
मशीन सेटिंग करने के लिए बाद में बता देंगे। अब है कि कहाँ कैसे रीडिंग लेंगे। मान लो जैसे हम ये रोड को हम कर रहे हैं Leveling, ठीक है, मशीन हमारा मेरा यहाँ मान लीजिए यहाँ रखा हुआ है, ठीक है, यहाँ मान लीजिए 0 हो गया है, यहाँ 25 हो गया, यहाँ मान लीजिए 50 हो गया, 75 हो गया, 100 हो गया मान लो। तो 0 पर जब हम रीडिंग लेंगे, पहले TBM तो लिए लेंगे जहाँ हम बनावेंगे। अब 0 पर हम ले रहे हैं मान लो यहाँ पर, तो जो जितना भी रीडिंग आएगा सब IS में लिखाएगा, ठीक है, सब इसमें लिखाएगा।
और जो आप 0, 25, 50 लिखे हैं उस पे जो हमारा रीडिंग आएगा वो IS में जी।
हाँ, रीडिंग आएगा सब IS में लिखेंगे। मान लो कि हमको जो है जैसे यहाँ मान लीजिए यहाँ तक हम 75 तक लिए, ठीक है, 75 तक जब हम ले लिए हैं उसके बाद हमको दिखाई नहीं पड़ रहा है, तो मशीन को उठाना ही है।
हम्म।
तो पहले 75 पर जो है एक रीडिंग हम ले
हम्म।
लेंगे तो ये लिखा जाएगा इसमें FS में, इसमें लिखा जाएगा,
हम्म। Four side.
ठीक है। फिर मशीन को हम जो है उठा के हम फिर मान लीजिए इधर ले आए, फिर इसी 75 पर फिर रीडिंग लेंगे, जहां से हम लिए अभी वहीं पर रख के स्केल को लेंगे, वह क्या होगा, ई BS में लिखा जाएगा,
ओ, पहले 0 से जो हम रीडिंग ले रहे हैं वो IS में, एक रीडिंग ले लेने के बाद
हाँ IS में लिखाएगा। उसके बाद जब हमको दिखाई नहीं पड़ रहा है तो 75 पर मान लीजिए 50 तक हम देख लिए और 75 पर हमको दिखाई नहीं पड़ रहा है, तो अति 75 के बाद और 75 पर ही जब रीडिंग लेंगे हम यहीं पर, तो उसके बाद इसमें FS में लिखाएगा, ठीक है।
जी।
फिर मशीन को उठा के हम यहाँ ले आए हैं, उसके बाद यहीं पर फिर रीडिंग लेंगे, वो चला जाएगा कि कैसे BS में लिखा जाएगा।
उसको हम्म।
समझ गए बात को, रीडिंग लेने के लिए। उसके बाद एक है चेंज पॉइंट जो बताए
हम्म।
नहीं बताए ना, अति CP हो गया, ये हो गया चेंज पॉइंट।
MR।
चेंज पॉइंट का मतलब हुआ कि जैसे हम 50 तक हम मान लीजिए ये खत्म कीजिए इसको, 50 तक हम रीडिंग ले लिए, जब इसके लेके 75 पर गया मान लो, तो 75 पर हमको सही से नहीं दिखाई पड़ा, बस समझे, दिखाई नहीं पड़ा हमको, तब क्या करेंगे, स्केल वाले को बुला लेंगे पीछे आगे, बुला के यहां बीच में रख लेंगे, ठीक है। तो बीच में रख लेंगे तो वो रीडिंग तो वैसे लिखेंगे, BS और FS वाला लिखेंगे, लेकिन यहाँ मान लो लगभग जैसे 50 इधर हो गया, 75 इधर हो गया, लगभग देख लेंगे कि ये कितना दूरी पर है। मान लो कि 10 मीटर की दूरी पर आई है, तो 50 और 10 कितना हो गया, 60। तब यहाँ क्या करेंगे, 60 पॉइंट लिख के CP लिख देंगे,
चेंजिंग पॉइंट यहाँ 60 पे हम लोग किए हैं।
60 पर किए हैं। लेकिन इस रीडिंग को कोई वैल्यू नहीं है, सिर्फ ऊंचाई यदि HI और RL निकालने के लिए जरूरत पड़ेगा। ग्राफ जो बनाएगा इसका कोई जरूरत नहीं है।
उसको लिखना जरूरी है फिर।
हाँ, लिखना जरूरी नहीं, लिखेंगे तो फिर HI RL में गड़बड़ हो जाएगा।
और वो ये इंडिकेट करता है कि 10 मीटर हम,
हाँ, और कैसे गड़बड़ होगा उसके बाद कैलकुलेशन करने के लिए बतावेंगे, तब समझ में आ जाएगा कि जरूरी है ये। समझ गया इसको? अच्छा, अब रहा क्या दिक्कत नहीं हो रहा है कि जैसे कि एक बिंदु पर जब हम रीडिंग लेंगे तो 7 रीडिंग लेंगे।
ना ना।
जैसे यहां हम रीडिंग ले रहे हैं तो 7 रीडिंग लेंगे इधर से, एक यहां हो गया। रोड जो है, रोड का जो Leveling हम करेंगे, रोड के बीच में स्केल रखेंगे पहले,
एकदम सेंटर पे रोड के।
हाँ रोड के एकदम बीच में सेंटर पर, तो वो 0 पर आ जाएगा। उसके बाद 3 रीडिंग इधर लेंगे और 3 रीडिंग इधर लेंगे, समझे? लेकिन दोनों का दूरी समान होना चाहिए। अगर ये 2 मीटर पर ले रहे हैं, मान लो एक अंदाज से ये फीता नापेंगे ना तो दिन भर में 1 किलोमीटर नहीं करेंगे। अगर फीता से हम एक्यूरेट नाप के करेंगे Leveling तो 1 किलोमीटर भी नहीं कर पाएंगे। जबकि हम लोग 5 या 6 किलोमीटर जाते जाते परेशान हो जाते हैं। तो एक अंदाज से 2 अगर इधर लेंगे तो 2 इधर भी लेंगे, बराबर होना चाहिए।
बराबर होना चाहिए।
यहां अगर मान लीजिए 4 पर या 6 पर ले रहे हैं तो ये भी 6 पर चाहिए हमको लगभग। आइए अगर मान लीजिए 8 या 10 या 12 पर ले रहे हैं, मान लीजिए 12 ये पर ले रहे हैं तो ये भी 12 होना चाहिए यहां से दूरी। अच्छा, उसके बाद कहीं देखते होंगे कि जब हम करेंगे तो 6 के बाद जो है मकान बना हुआ रहेगा, ठीक है। तो यहाँ क्या करेंगे, यहाँ मतलब बिल्डिंग दिखा देंगे, रीडिंग नहीं लेंगे यहाँ पर, दोनों जगह
जरूरी है कि दोनों जगह बिल्डिंग ही रहेगा, हो सकता है एक जगह रहे बिल्डिंग, एक जगह नहीं रहे।
एक जगह ले लेंगे, एक जगह छोड़ देंगे, बिल्डिंग का लिखा देंगे, होम लिख देंगे, बस समझ गए। ये नहीं कि हम 12 मीटर पर ले रहे हैं, सब जगह यही यही चाहिए हमको, जितना पॉइंट पर लेंगे सब यही दूरी चाहिए।
अब जैसे यहाँ पर मान लीजिए 60 फीट का रोड है तो दोनों तरफ खुला हुआ है, आराम से 12 मीटर आ जाएगा।
हम्म
अब कहीं मान लीजिए रोड जैसे कि मान लीजिए 5 फीट बचा है तो 5 फीट मान लीजिए दो रीडिंग ले, 3 रीडिंग ले लिए,
हम्म
बस 0 पर ले लिए, दोनों तरफ ले लिए का गो पुर गया।
हम्म
और उसके बाद बाकी दोनों रीडिंग में क्या करेंगे, होम लिख देंगे,
हम्म।
समझ गया ना। तो अच्छा, इसमें एक चीज और ध्यान देना पड़ेगा। क्या ध्यान देना पड़ेगा, अगर हम मान इधर से हम जा रहे हैं तो यहाँ जो लिखेंगे 7 रीडिंग जो लिखें L1 L2 L3, समझे ना, उसके बाद R1 R2 R3 करके लिखेंगे, लेफ्ट और राइट।
Left right.
हाँ, तो इसमें एगो ध्यान देना पड़ेगा कि हमारे साथ में एगो जाता था ना, वो क्या करता था कि इधर से जा रहे हैं, मान लीजिए इधर आर कर दिए, इधर एल कर दिए, और जब मशीन उस पार चला गया, जब इधर आए तो ये चला गया, आर इधर कर दिया, एल इधर कर दिया। इसलिए वैसा नहीं होना चाहिए। अगर हम इधर इस तरफ का मान लीजिए पश्चिम तरफ का हम आर मान लिए हैं तो कहीं पर भी इधर घूम भी जाएंगे तो आर इधरे रहेगा,
अच्छा, परमानेंट।
Are इधरे रहेगा और एल इधर चला जाएगा। चाहे मशीन इस मुस करे कि इधर से करे, जिसको हम आर माने हैं वही आर रहेगा हमेशा। और कोई दिक्कत? तो इसी ढंग से रीडिंग लेना है। अब समझ गए कि रीडिंग कैसे कहाँ कहाँ लिखना है।
एक डाउट है यहाँ पे, सेंटर कैसे फाइंड आउट करेंगे? जैसे रोड हम लोग कर रहे हैं Leveling, तो सेंटर कैसे फाइंड आउट?
जैसे ये टेबल है ना, है मोटा मोटी यहाँ बीच में आ जाएगा
एक्यूरेट अगर हमको एक्यूरेट नहीं होगा।
ना, एक्यूरेट नहीं करना है, ना एक्यूरेट नहीं करना है, एकदम बीच मान लीजिए मोटा मोटी बीच में इधर कर लिए, एक चला गया रोड के किनारा, देख लेंगे 3 मीटर है, मान लीजिए यहाँ से यहाँ लेके 3 मीटर, 3 इसको 3 मीटर कर देंगे। ये नहीं कि हम इतना बताइए इतने पर लेंगे, ये कोई जरूरी नहीं है।
नहीं नहीं, वो अपने मन से।
हाँ, मान लीजिए यहाँ हम लिए ये 3 मीटर पूरा 3 मीटर कर देंगे इसको, इधर भी 3 मीटर कर देंगे, उसके बाद मान लीजिए जितना चाहेंगे एक अंदाज से।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, और स्केल जिसको पकड़ाइएगा उसको ये कहिएगा कि सिर्फ हमको देखने के लिए, कहा कि मान लीजिए 500 मीटर पर चला गया या 1 किलोमीटर पर चला गया तो वो आपका बात सुनेगा।
नहीं,
इसलिए स्केल वाला जब भी देखे तो मतलब मशीन पर जो रहे उसको देखे, सिर्फ इशारा से इधर कहे इधर कहे या आगे पीछे, मतलब जो कहेगा।
इंडिकेशन रहता है ऐसे से करने का।
हाँ
मेन आदमी को देखना।
हाँ, समझ गए इसको खत्म करें, हम मशीन लाते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म।
ये 6 मीटर का रहता है,
हम्म।
समझे ना। अब जैसे मान लीजिए 1 मीटर देखो यहाँ है, है ना, अगर मान लो यहाँ आ जाएगा रीडिंग आपका स्केल, तब क्या, तब कैसे लीजिएगा, इस पर रखें हैं।
हम्म। क्या बोले?
अब जैसे
जब सर नीचे से बताइएगा ना तो उठा उठा के बताइएगा।
नहीं, जैसे यहाँ से मान लीजिए 1 मीटर यहाँ पर आ गया, ये चिन्ह है 1 मीटर का, है ना।
हम्म। हम्म।
मेरा रीडिंग मान लो यहाँ आ गया, तब कितना लिखेंगे, इसमें तो सब लिखा हुआ है
90 सेंटीमीटर लिखेंगे और क्या लिखा हुआ वहाँ पे?
90 नहीं 0.90 मीटर में,
मीटर में लिखेंगे सर? अच्छा।
ठीक है। अगर मान लो जैसे यहाँ आ गया तब क्या कितना लिखेंगे,
1.5। जी, 1.15।
1.15, 1.1 है ना, उसके बाद 5 हो गया,
हम्म। अच्छा, इस तरह से रीडिंग लेंगे।
हाँ ठीक है।
हम्म।
काहे जितना भी है, जैसे इधर जितना भी है, इधर इस तरफ सब मतलब कि पॉइंट के पहले लिखाएगा,
हम्म। हम्म।
उसके बाद कि देखना है इधर कितना है, जैसे 1 है ना तो 1.1 हो गया, और ऊपर वाला जितना घर है उतना मतलब करेंगे।
हम्म। पॉइंट के बाद ऊपर वाला जो रहेगा इसका। हम्म।
जैसे कि मान लेते हैं सर वो जहाँ पे 1M लिखा हुआ है, 1M,
हाँ यहाँ, हाँ यहाँ
नीचे नीचे।
उसको लेना होगा तो क्या होगा?
है, यहाँ पर तो मतलब
हाँ
1.0 हम्म।
1.00 1 मीटर है,
1.00 ना। हाँ, और रेड की तरफ बढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा?
रेड तरफ बढ़ेंगे, जैसे यहाँ बढ़ गए तो 1.0 हो जाएगा, है।
हाँ हाँ
उसके बाद यहाँ अगर गए तो 5 घर हुआ ना, 5 हो जाएगा,
हम्म।
1.5, 1.05 और 0 के बाद।
1.05 05। जैसे यहाँ है पॉइंट के पहले लिखाएगा, ठीक है, और इस तरफ जितना भी है पॉइंट के बाद लिखाएगा।
हाँ,
और
जैसे जहाँ पे आपका हाथ है उसको कैसे लिखेंगे?
जैसे यहाँ 0.7 हो गया, 70,
उसके और ऊपर बढ़ेंगे तो
हाँ तो 80, 0.80,
80.80 ना, उल्टा लिखाएगा।
हाँ नहीं नहीं उल्टा कैसे लिखा रहा है, इधर जितना है पॉइंट के पहले लिखाएगा, इस तरफ वाला जितना लिखा हुआ है सब पॉइंट के पहले लिखाएगा।
हाँ
जैसे 0 है ना
हाँ हाँ
तो 0 पॉइंट लिखाएगा,
0.7
हम्म।
हाँ 7,
ठीक,
और अगर इसी को हम यहाँ पे लेंगे तो 0.7 और तब जाके 5 करेंगे, ना गिन के 5 करेंगे।
और तब जब घर होगा उतना कर देंगे बाद में, 0 करके बाद।
और 0 पॉइंट
हम्म।
अब जैसे इसके इसके ऊपर आएंगे, जैसे मान लीजिए यहाँ गए तो 1 हुआ ना,
हाँ
1.15।
1.1 लिखाएगा, 1 लिखाएगा ना, उसके बाद जब घर होगा 1 2 3 4 5 हुआ तो
हम्म हम्म हम्म
हम्म।
1.15 होगा, स्केल पकड़ने का जो रीडिंग जब लेंगे, स्केल पकड़ने का नियम ये है, ऐसे एकदम सीधा खड़ा रहना है। अब यहाँ दूर में खड़ा रहेंगे तो हो सकता है इधर झुक जाए या मान लीजिए इधर आ जाए, एकदम सट के सीधे ऐसे पकड़ना है उंगली से,
फिर भी सर कितना भी पकड़ेंगे फिर भी झुक ही जाएगा हल्का फुल्का, फिर सीधा कैसे पकड़ेंगे?
नहीं झुकेगा, नहीं झुकेगा ना, इसमें सट के रहेगा, एकदम सट के रहेगा, सीधा हो रहेगा, नहीं झुकेगा। और लेबर लोग रखना है, लेबर कहेगा कि ऐसे दूरे से रखेगा, ऐसे करके
गलत रीडिंग फिर सर।
गलत रीडिंग हो जाएगा,
और सर क्या जरूरी है कि नीचे वाला प्लेन हमारा एकदम प्लेन ही रहे, समतल ही रहे? हो सकता है वो उठा खबर भी रहे तो।
उससे मतलब नहीं है। वही असल निकालना है ना कि कहाँ पर कितना गड्ढा है, कितना ऊंचाई है, कितना मिट्टी लगेगा, यही दिखाता है नहीं।
अच्छा।
वो कैलकुलेशन अभी बताएगा, कैलकुलेशन बताएंगे ना, जितना ऊंचाई का जरूरत है ना उतना, जैसे ये खड़ा कर दिए हम, दिखाता है, नीचे से जरूरत नहीं, ये मैंने यही दिखाना है, नहीं दिखाई पड़ रहा है, ठीक है।
हाँ ये नंबर
इसे कैसू हम खड़ा कर दिए, इसको कुछ नहीं करना है। मान लीजिए ऐसू खड़ा कर सकते हैं,
अगर ये प्लेन नहीं भी रहा फिर भी कोई दिक्कत नहीं होगा।
कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके लिए हम बताते हैं ना आगे। इसको खड़ा कर दिए, कर दिए ना, ये जो है गोलाकार जो है, इसमें जो है मशीन जो हम कसेंगे, इस चारों तरफ देखेंगे कि बराबर हमरा है कि नहीं।
है कि नहीं?
ये फंसा दिए, अब इसको देखेंगे कि बराबर पर है कि नहीं, लगभग देखना है, ये लगभग आ गया, ठीक है, लगभग आ गया। उसके बाद इसको कस देंगे।
ये जरूरी है ना, ये जरूरी है बराबर करना।
हाँ हाँ, ये कस दिए, कस दिए, पक्की है, स्लिप करता है। इधर से देखना है, ठीक है, और इधर जो है मतलब ऐसा बना होगा,
देखने के बाद
देखने के बाद ऐसा बना हुआ है, ठीक है। और इस बीच में जो जितना रीडिंग आ रहा है उसी को लिखेंगे,
ये मतलब सेंटर पे जो रीडिंग आएगा उसको लिखना है।
उसको लिखना है।
कौन
तो इसमें ऐसा बना हुआ होगा, इस सीध में जो जितना रीडिंग आ रहा है उसी को नोट करेंगे, समझे ना।
कैसे देखते हैं सर?
अभी अभी कुछ दिखाई नहीं पड़ेगा, अभी कुछ नहीं दिखाई पड़ेगा।
इसे देख कर
इधर आइए, अब आपसे करवाएंगे, हम नहीं करेंगे आप। अब जो है इसमें ये तीन गो है कथी है ना, ये तीनों को बैलेंस करके इसको मिलाइए, बीच में लाइए, इसको कीजिए आप। उसके बाद की कहते हैं मतलब यहीं पर सबका ट्रेनिंग करवा देंगे हम।
एक चीज़ और देखिए, सावधानी पहले बरतिए। जैसे इसको देख रहे हैं, मान लीजिए इसको देख रहे हैं ना, अगर देख रहे हैं क्या कर रहा है, मेरा उधर है, है ना, तो इसको ऊंचा करेंगे,
यस। अगर ये बिंदु उधर है तो इसको ऊंचा करेंगे अपोजिट साइड वाले को।
ऊंचा करेंगे तब नहीं इधर आएगा, समझे। अगर मान लीजिए इधर दबा हुआ है तब इसको ऊंचा करेंगे,
यस। और ऊंचा करेंगे मतलब ये कसेंगे नहीं, उसको ढीला करेंगे।
ढीला करेंगे, ढीला करेंगे, उसके बाद बैलेंस आएगा।
ओके सर, बहुत टाइम लगता है सर,
उसी में समय लगता है, वो जब हो गया तो रीडिंग तो फटाफट हो जाता है। क्या देख रहे हैं?
बहुत ढीला करना।
सीधा हो रहा है,
नहीं तो इसमें भी देख सकते हैं, इससे देख सकते हैं,
इधर वाला करता है ना तो ये ऊपर उठ रहा है।
हो रहा धीरे धीरे।
तो ऊपर उठबे करेगा, इसलिए नहीं, इससे मतलब नहीं है, ये मेन है, इसी को अति बैलेंस करना है।
अच्छा
मतलब ये है कि स्टैंड का कोई अथी नहीं, स्टैंड बस खाली उसको एडजस्ट कर रहा है।
हाँ, एडजस्ट करता है, रखता, रखने के लिए है। खाली देख लेना चाहिए किधर झुकल छे,
सर, इसमें हमको ये कन्फ्यूजन लगता है किधर से कसाता है किधर से खुलता है, इसमें डाउट है सर।
जैसे कर रहे हैं उसे खुल रहा है।
ऐसे खुल रहा है।
हाँ,
तो लगता है हो गया।
थोड़ा सा और बचा है। इधर करते हैं तो इधर वाला इधर खुल रहा है,
उधर लगता है, उधर जा रहा क्या?
इधर इधर आ गया बिंदु, अब इधर,
उधर आ गया तो उधर उठाइए ना, तब उधर उठाइए, चाहिए इसको कसिए, फिर खोल रहे हैं।
हाँ इधर उठा रहे हैं ऐसे।
इस पर देखना पड़ता है
यहाँ ये पारा है, पारा को
हाँ हाँ आ गया,
किसमें,
हाँ उसी को बीच में घर में लाना पड़ता।
और ये सब करने ई वाला इन पर आया है
आ गया सर।
नहीं भाई, वहाँ नहीं है, यहाँ नीचे में है, यहाँ पर।
यहाँ पे,
यहाँ पे सर है ना, वो हो गया, थोड़ा सा बचाओ।
ओ शीशा का लगा हुआ है ना।
देखना होगा कि किधर जा रहा है। देखिए वो कौन आ गया, देखिए आया।
Yes sir.
धीरे धीरे करके देख, अगर हम उधर भाग रहा है, समझे ना, अगर उधर भाग रहा है तो इसको हम ढीला करेंगे, इसको ढीला करेंगे, वो अपने आप इधर आएगा।
इसको ढीला करेंगे।
तीनों को हम टच करेंगे, ये नहीं कि एक करते करते जाते हैं ना, तीनों को टच करना है।
रुकिए,
इस पर स्टैंड पर कस दिए, कसने के बाद ये तीन चाबी है, समझे ना, इस तीनों चाबी को मतलब ढीला करके कस के करके इस पारा को मतलब बैलेंस करना है, लेवल करना है मशीन का। जब मशीन का लेवल हो गया उसके बाद रीडिंग लेना शुरू करेंगे।
किसको घुमाते हैं सर?
इस चाबी को, तीन चाबी है यहाँ पर, इस तीनों चाबी को घुमा के मशीन को जो है लेवल करते हैं।
लेवल पे लाते
पारा कहाँ है सर?
पारा यही यहाँ पर ये
या।
ये है पारा ना सर, मतलब उसको बीच में आना चाहिए।
बीच में आना चाहिए, घर बना हुआ है उस घर के अंदर आना चाहिए, नहीं आया तो वो नहीं होगा, रीडिंग अबे नहीं करेगा।
अगर नहीं आया तो ये वाला पुल्ली जो है इसको
हाँ, ये तीनों को, हाँ इस तीनों को उसको नहीं करेंगे, अगर देखेंगे ना तो पूरा सफ़ेद दिखाई पड़ेगा, स्केल कहीं दिखाई नहीं पड़ेगा।
पीछे से देखते हैं ना, इधर दिखाई पड़ता है।
हाँ, इधर दिखाई पड़ता है,
किधर से कैसे देखते हैं सर?
यहाँ से
तो देखिए तो
देखते हैं। ये मशीन अगर मान लीजिए हम इधर रीडिंग ले लिए हैं, ठीक है, अब स्केल वाला इधर चला गया तो हाथ पकड़ के कभी नहीं घुमाना है मशीन को।
हम्म।
घुमाने के लिए देखिए इधर इधर आइए, का मशीन को अगर घुमावेंगे तो स्टैंड हिल जाएगा, हिल जाएगा दिक्कत होगा। उसको घुमाने के लिए देखिए यहाँ पर है,
हम्म।
जिधर ले जाना है मतलब इसको घुमाना है।
और लेफ्ट राइट ही घूमने वाला है
हाँ, इसको मशीन से हाथ पर घुमावेंगे तो स्टैंड हिल जाएगा, हिल जाएगा तो फिर गड़बड़ा जाएगा, तब फिर कीजिए
हम्म। अगर राइट करना है तो सर? हम्म।
ना, इधर वाला बटन से इधर से घूमेगा, एक इधर ये है
किधर से ना, दोनों एक है,
और सर ये बटन ये क्या है, ये जो हमारा,
तो यही नहीं एक स्टेप पहले चल जाते हैं।
सॉरी।
उसके बाद अगर हम इससे देख रहे हैं, ठीक है, कहीं धुंधला दिखाई पड़ रहा है, मान लीजिए साफ नहीं दिखाई पड़ रहा है, तो इससे साफ करना है।
हम्म। हम्म। फोकस करने के लिए हमारा।
हाँ, ये साफ करना है इसे, आप देख सकते हैं।
हम्म।
मशीन को नहीं छुइए, मशीन नहीं छुइए।
1 और 4 के बीच है, यानी 1.3, 1.4 है सर।
इसके ऊपर ये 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 ये
ऊपर वाला सर, ऊपर वाला और दो ऊपर, दो ऊपर, हाँ ऊपर वाला, हाँ वही वही रीडिंग है। हाँ
हाँ, तो वो हो गया कि कितना 8 हुआ,
ये है 1 2 3 4 5 6 7।
7 हुआ ना, 1.37।
7, यानी 1.37, 1.37।
हाँ ठीक है,
ये सर वही रीडिंग है।
देख लेते हैं ना। हाँ,
हम्म।
8 है ना। अब देखिए, अब जैसे IS एक रीडिंग आया, इतना आ गया।
हम्म
पहले तो TBBM निकालना है हमको, मान लीजिए ये आ गया 0.98 आ गया,
इधर आ जाओ, अब उधर खड़ा होकर बताइए।
ठीक है। अब ये मान लीजिए TBM आ गया 0.98 मान लेते हैं।
हम्म
उसके बाद 0 पर आ गया 1.37 रीडिंग आ गया। मशीन को हम चेंज किए, जैसे एक दो और लिख लेते हैं, मान लीजिए 1.48 आ गया, 1.45 आ गया, 1 आ गया, मान लीजिए 3 रीडिंग हो गया। उसके बाद हम मशीन चेंज किए, यानी चेंज पॉइंट निकाले, ठीक है। तो BS आ गया, मान लीजिए 1 पॉइंट कुछ हो कर दीजिए, 48 कर दीजिए।
हम्म
पहले इसमें लिखना होगा ना 1.48, पहले इसको लिखना है। तो उसके बाद यहाँ लिए इधर से, फिर मशीन को उस पार ले गए।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसी बिंदु पर मैं मतलब मान लीजिए आ गया 71 आ गया, ठीक है।
फर्स्ट रेटिंग हम्म
उसके बाद फिर मान लीजिए 1.82 आ गया या 1.83 आ गया है, इसी ढंग से आ गया। उसके बाद HI और RL निकालना है।
हम्म
ग्राफ जो L section और क्रॉस सेक्शन जो निकलता है RL पर निकलता है, बाकी इसका कोई जरूरत नहीं है, समझे ना, इसका कोई आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता सिर्फ अभी खाली कॉपी पर इसका होता है कि इसी से RL निकलता है, समझे ना। तो कैसे निकालेंगे HI RL और HI, इसको समझना है। इसमें है कि जैसे कि कोई चीज़ में परसेंटेज कहता है, तो परसेंटेज का मतलब क्या होता है, 100 में
हम्म। एक भाग में 100।
मतलब होता है ना, 100 नहीं 100 माना जाता है परसेंटेज।
हाँ हाँ।
जैसे आप 30% हो गया कोई कह दिया तो 100 में 30 गुण हुआ।
हम्म
उसी ढंग से जो है RL जो है यहाँ मतलब इसके पहले ये इसमें नहीं, RL मान लो 100 हम मान लेते हैं,
हम्म।
कहीं पर Leveling कुछ भी करेंगे 100 ही फिक्स है RL
पहला पॉइंट वो 100 लेके ही चले।
100, हाँ
हम्म
समझे ना, 100 RL जो है फिक्स है। उसके बाद ये 100 में क्या करेंगे, TBM को जोड़ देंगे, इसमें जोड़ देंगे तो कितना होगा, HI निकलेगा वो।
हाइट ऑफ
तो ये हो गया 100.98 हो गया,
9। हम्म
हो गया। मतलब यहां तक जो है कुछ नहीं है, ठीक है। दोनों मान ले है ना कि 100 RL हम माने हैं, TBM जो निकला है उसको ऐड कर देंगे इसमें, इतना HI निकल गया, ठीक है।
हम्म। तो उसका हमारा HI इतना। हम्म
अब HI में जो इसको घटावेंगे,
हम्म
HI को इसमें घटावेंगे तो ये हो गया HI minus IS, जो निकाल के लिखेंगे वो आ जाएगा।
minus IS।
ठीक है, इसी ढंग से इसमें भी कर लेंगे और इसमें भी कर लेंगे। RL निकल गया। अब आप कहिएगा कि यहाँ तो IS है नहीं है, तो मतलब किस में घटावेंगे जो कि RL हमको निकलेगा, नहीं है, तो इसमें करना क्या, इसलिए हम ये लिख दिए ना चेंज वाला।
नहीं ठीक है।
इसमें क्या करना है, HI इतना है ना, तो इसमें जो है HI अब माइनस FS हो गया, इसको माइनस कर दिए,
IS की जगह FS।
हाँ इसको माइनस कर दिए, ठीक है, मान लीजिए इतना आ गया। अब फिर HI इसी का निकलेगा, तो ये जो RL जो है, RL plus BS
तो इसका HI निकलेगा,
HI निकलेगा, नहीं समझ, जितना आएगा उसमें जो है BS को जोड़ देंगे, HI निकल गया।
उसमें हमको BS।
और जब HI निकल गया तो फिर इसी से मतलब इस सबको घटा के यहाँ लिखना होगा, RL निकलना, कैलकुलेशन यही है, इसको खाली याद रखना है।
इस टेबल को,
हाँ, और जितना भी RL निकलेगा इसी से जो है L section निकले, क्रॉस सेक्शन निकलेगा, एस्टिमेट भी बनता है इसी से बनता है।
RL पे
हाँ,
यानी RL निकालने के लिए हमें HI minus FS करना,
FS करना, IS करना होगा।
ऊपर में IS नीचे में FS भी है।
FS यहाँ मशीन को चेंज किए ना,
तो IS नहीं है।
ओ चेंज वाला पाएंगे तब निकल।
तो चेंज के SI नहीं ना यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ क्या किया कि जो पहला रीडिंग जो लिए एक पॉइंट पर वो FS में लिख देंगे, और जब उस तरफ मशीन को ले जाएंगे तब चला आएगा BS में आ जाएगा।
और जब मेरा IS point रहेगा तब माइनस करेंगे HI minus IS, और जब मेरा HS point नहीं होगा, हाँ तब हमको तो HI minus.
तो हाँ IS, हाँ तो FS को हटा देंगे, RL निकल जाएगा, और उसी में जो है BS को जोड़ देंगे तो HI निकलेगा। यहाँ लिख दिए ना, RL जो निकला है उसमें BS को जोड़ देंगे, HI निकल गया। कैलकुलेशन यही है,
ये surveying मतलब Leveling का था।
Leveling का हुआ। चलिए बंद कीजिए आप।